अगर मैं बात करूँ, substitution method होता किया, substitution method समझने से पहले कुछ थोड़ा सा इतिहास समझते हैं substitution method का, simple, बहुत simple, अब आपके मन में कुछ सवाल आने चाहिए, आपके मन में कुछ सवाल आने चाहिए, और वो सवाल ये होना चाहिए, छोटे से छोटा value variable आप pick कर सकते हो, वो आयोटाज मेरा नाम है कुल्दी भंडारी और प्यार से बच्चे मुझे कुलू भईया के नाम से भी जानते हैं, आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले है, pair of linear equations in two variable के lecture number 3, जिसमें हम लोग substitution method को cover करने वाले हैं, substitution method आपके पास बहुत important topic है, कोई भी दो equations के solutions को निकालन के लिए, अगर आपके पास दो linear equations in two variables है, तो उनके solutions को निकालने के लिए, जिस method का use किया जाता है, उसे बोला जाता है, substitution method, एक method substitution है, एक और method है, elimination method, वो हम next session में सीखेंगे, लेकिन आज हम substitution method पे based, हर एक type का सवाल cover करने वाले, चीके जी, तो चलिए विर बढ़ते वीडि में पढ़ना है, इस session में क्या कुछ हम लोगों को cover करना है, चीके जी, चलो, आजो, तो सबसे पहले, अगर मैं बात करू, substitution method होता क्या है, substitution method समझने से पहले कुछ थोड़ा सा इतिहास समझते है, substitution method का, देखो आप लोगों के पास, आप लोगों ने पढ़ाए कि यार, पास, A2X, प्लास, B2Y, प्लास, C2, इकोल्स टो 0, ये equations क headphone की general form है, अब इन equations में, आप लोगों को, क्या बात ध्यान में रखनी है, वो चीज समझते हैं, हमें इन equations के, हमें इन equations के, solutions को समझना है, solutions को समझना है, अब समझो, सबसे पहले solutions का मतलब क्या होता है, क्या मतलब है solution क्या चीज़ है और कितने method होते solution find out करने के वो भी समझाएंगे सबसे पहले solution का मतलब समझो solution का मतलब होता है बेटा value of value of variables value of variables which satisfy equation which satisfy which satisfy equation यानि कि variable की value in variables x और y जो इसमें variables है x और y की वो value जो आपकी equation को satisfy करे आप equation को satisfy करे भाया यह क्या मतलब इतनी भारी सी अंग्रे जी बोल दिये कुछ समझ में नहीं आई तो इसका मतलब मैं x की और y की क्या value लू की मेरा lhs और rhs बराबर जाए यानि कि इनको जब मैं solve करूंगा x की कुछ value substitute करके y की कुछ value substitute करके पूरा का पूरा answer 0 आजाए तो that is the solution of an equation उसको बोला जाता है solution of a equation ठीक है जी चालो अब ठीक है भाया समझ में आगया solution होता है solution नाम की कोई चीज है अब भाया इसको निकालते कैसे हैं इसको निकालते कैसे कैसे इसको निकाला जाता है तो solutions निकालने के दो तरीके होते हैं solutions निकालने के दो तरीके होते हैं बेटा एक होता है graphical method एक होता है graphical method graphical method जो आपने पीछे classes में सीखा है जिसमें आप graph draw करते थे एना एक होता है graphical method जिसमें आप graph draw करते थे और एक होता है बिटा एक होता है बिटा आप लोगों के पास algebraical method आलजब्राइक मेथड़ ग्राफिकल मेथड में आप बनाया था ग्राफ स्प्लाट किये ते ग्राफ बनाये थे और उन ग्राफ के आपने देखा था जिस intersect करते हैं वहीं उसके solution हो जाते हैं अब एलजब्राइक method में आप लोगों के पास दो चीजे आती हैं algebraic method में आप लोगों के पास दो तरह के method आते हैं एक method आप लोगों के पास होता है elimination एक method आप लोगों के पास होता है substitution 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 method और एक method आप लोगों के पास होता है है बेटा Elimination method Elimination method Elimination method तो दो तरह के method होते हैं जिनसे आप लोग इनके solutions निकाल सकते हो algebraic method से ठीक है अब क्या होता है substitution क्या होता है elimination आज के session में हम लोग substitution को जानेंगे अगले session में हम लोग elimination को जानेंगे एक और method हुआ करता था cross multiplication वो अभी अपने syllabus में नहीं है तो आपने लोग discuss भी नहीं करने वाले और ना ही किसी competitive exam में उसका उतना important role है इस वज़े से उसको हम लोग छोड़ देंगे अब क्या होता है substitution method उसको जाना मानलों आप लोगों के पास दो equation से बिटा आज की session में हम लोग क्या करने वाले है substitution method substitution substitution method क्या होता है substitution मानलों आप लोगों के पास बेटा दो equation है एक है आपके पास 2x plus y is equals to 3 मानलों दूसरी equation है बेटा आप लोगों के पास 3x plus 5y is equals to 2 मानलों जा 3x plus 5y is equals to मानलों 6 है कुछ भी मानलों ठीक है यह दो equation से आपके पास अब इन दोनों equations को आपको solve करना है solve यानि की इनके solutions निकालने solutions का मतलब क्या है बेटा इनके answers निकालने कैसे निकालोगे x और y की value सबसे पहले एक चीज को समझो यह जो दोनों method आप पड़ रहे हो na substitution method हो चाहे elimination method हो यह दोनों के दोनों methods आप सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ उन Verf 16 उन equations में लगायोगे जिनके unique solution होंगे जिनके unique solution होंगे unique solution का मतलब है जहां पे Nós Schr liens होती है रस्ट क्लास में सिखाया था ना जब आपकी intersecting lines बनेंगी तभी आप इनके substitution और elimination methods को apply कर सकते हो तो जहाँ पे आपके पास lines आपकी intersecting lines होंगी वही पे आप अपने इस method का use कर सकते हो ठीक है solutions आप तभी निकाल सकते हो उसके तो आओ समझते कैसे देखो मेटा ये जो equation है ना substitution method का मतलब क्या होता है कि एक जगा से किसी भी variable की value निकाल लो आपका जो मन करता है जिस भी equation को उठाने का मन करता है आप उस equation को उठाओ और कोई एक value कोई एक variable की value निकाल लो जैसे माल लो मेरा मन किया कि 2x plus y is equals to 3 है मालनो मेरा मन किया इस वाली equation में x की value निकालने का तो मैं x की value कैसे निकालूंगा 2x is equal to y को उधर अगर हम भेज देंगे तो 3 minus y हो जाएगा और x को अगर मैं इधर shift कर दूँ तो 3y minus 3 minus y upon 2 ये मेरे पास x की value आ गई अब मैंने क्या किया एक equation से x की value निकाल ली एक equation से x की value निकाल ली और अब इस x की value को इस दूसरी equation में substitute करना है मैंने पहली वाली equation से x की value निकाल ली और दूसरी equation में मुझे क्या करना है x की जगा पे ये value substitute करना है यानि कि ये जो आपके पास है 3 3 minus y upon 2 plus 5y is equal to 6 इसकी जगा पे x रख दिया अब ये जब मैं y कितना हो जाए का 9 हो जाएका, 3 into minus y कृतना हो जाएका इस इको तो फोड़ा سा ओर सॉल करोगे 2 को इधर भेज़ बेजगे तो 9-3y प्लस 10y इस इकोल्स टू 6 दूनी 12 ये 9 इधर भेज़ दो, इन दोनों को solve करोगे, तो 7y आ जाएगा 12 में से 9 गए 12 में से 9 गए, तो कितना बच जाएगा आप लोगों के पास 12 में से 9 गए, तो 3 बचेगा तो 3 upon 7y का value आ गया अब वही value अगर मैं यहाँ पे substitute कर दू, x की जगा पे x की जगा पे क्या कर दिया, sorry y की जगा पे, अब मुझे x की value भी तो निकाल दिये, तो मैंने क्या कर दिया, 3 upon 7 substitute कर दिया divided by 2, 7 3 is a 21, 21 minus 3 upon 7 upon 2 तो ये हो जाएगा आपके पास 18 upon 14, इसकी value आजाएगी x की और ये value आजाएगी आपके पास y की ये value आजाएगी x की और ये value आजाएगी आपके पास kis की y की, इसको थोड़ा सा और solve करोगे तो 9 upon 7 भी आ रहा है इस cancer, तो 3 upon 7 और 9 upon 7 ये आपके पास x और y की value आगी, ये होता है substitution method simple, बहुत simple, अब आपके मन में कुछ सवाल आने चाहिए, आपके मन में कुछ सवाल आने चाहिए, और वो सवाल ये होना चाहिए, कि भाईया हमारे पास जो ये 2 equation 2 x plus y is equals to 2 x plus y is equals to 3 और दूसरी equation है 3 x plus 5 y is equals to 6 5 y is equals to 6 भाईया, आपने बोला है कि क्या मैं, मैं कोई भी equation उठाऊँ और वहाँ से किसी भी variable की value substitute कर सकता हो, किसी भी variable की value substitute करता हो, तो जैसे आपने पहले क्या किया, मैंने 2 x plus y is equals to 3, ये किया, फिर अगर मैं 2 x को यहाँ shift कर दूँ, तो y की value क्या आ जाएगी, यहाँ से 3 minus 2 x आ जाएगी, y की value क्या आ गए यहाँ से 3 minus 2 x आ गए तो क्या मैं ये वाली value से भी answer निकाल सकते हो, बिल्कुल answer निकाल सकते हो आप अब दूसरी equation में y की जगा पर ये substitute कर लो, same answer आएगा ठीक है, आच्छा, तो मैंने पहली equation से एक काम क्या, y की value निकाल ली, मैंने पहली equation से अगर मैं x की value निकालता हूँ x की value निकालता हूँ, तो कैसे निकालूँगा, y को उधर भेज़ दूँगा, तो 3 minus y जो अभी हमने पहले किया था, तो x की value कितना आगया, 3 minus y upon 2, 3 minus y upon 2, यह आजाएगा, आच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है क्या मैं सिर्फ पहली equation में कर सकता हूँ, ऐसा जरूरी नहीं है मैं दूसरी equation जो है, मेरे पास क्या है 3x plus 5y, यहाँ से भी values निकाल सकता हूँ, किसी से भी कर सकते हो, यहाँ से y को, अगर मैं इधर 3y को इधर भेज़ दू, ओ, sorry 5y को इधर भेज़ दू, तो 6 minus 5y आजाएगा, और x का value कितना आजाएगा, 6 minus 5y upon 3, है ना, यह आपके पास x का value आगया, अब इस x की value को पहली equation में सेम equation में मत substitute कर देना, पता चल रहा है, यही से निकाल रहा है इसी equation में substitute कर दो गोबर हो जाएगा, सारा गोबर हो जाएगा ठीक है ना, तो जिस भी equation से निकालोगे, उसके दूसरी equation में substitute करना है, 3x plus 5y is equals to 6 तो यहाँ से अगर मैं दूसरी equation से y की value निकालोगा तो y की value क्या जाएगे, 6 minus 3x upon 5, तो यहाँ से भी आप कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी मतलब कोई भी equation आप उठाओ कोई भी equation आप उठाओ किसी भी equation में कोई भी value, कोई भी variable आप उठाओ कोई भी variable की value निकालो अब यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखनी है अब यहाँ पे आपको एक चीज क्या ध्यान रखनी है जब मैं यहाँ पे y की value निकालता हूँ जब मैं यहाँ पे y की value निकालता हूँ तो मेरे fraction में कुछ नहीं है upon में कुछ नहीं है यहाँ पे X की value निकाली, upon में कुछ आया, यहाँ पे X की value आई, fraction में कुछ आया, यहाँ पे X की value निकाली, upon में कुछ आया और जब भी मेरे पास fraction आएगा, तो वो मेरी calculation को क्या करतेगा? मुश्किल करतेगा समझते हो इस चीज़ को तो आपको देखो answer सब में सेम आएगा आपको अगर मैं यहां से ये y की value इस equation में substitute कर दूँ ये value इस equation में अगर मैं substitute कर दूँ ये क्या है 3x plus 5 y की जगा पे कितना है 3 minus 2x इस इकोल्स टू 6 तो ये हो जाएगा 3x आज ती है 15 minus 10x is equals to 6 ये दोनों को solve करोगे minus 7x आएगा 5 उदर जाएगा तो ये हो जाएगा minus कितना हो जाएगा 8 5, 2, 2, 10x हो जाएगा और 6 minus 15 कितना हो जाएगा minus 9 हो जाएगा x का value कितना हो जाएगा minus 9 upon minus 7 यानि 9 upon 7 यहां से भी हमारा x का value कितना आया है यहां से भी हमारा x का value कितना है 9 upon 7 लेकिन आप देख रहे हो calculation fraction में आया कितना मुश्किल हो गया है तो यहां पर जो calculation हुई है बहुत ही simple हुई है तो अब आप दोनों में फरक समझो यहां से मैंने x की value निकाली जिसके upon में कुछ था तो जब मैं fraction वाली value को इसमें substitute करता हूँ तो मेरी calculation मुश्किल हो जाती answer पर कोई फरक नहीं बढ़ेगा अगर आपका calculation अच्छा है तो आपको कोई tension लेने की जरुरत नहीं लेकिन अगर आप calculation में दिक्कत करते हो mistake करते हो तो आपको ऐसी value निकालनी है एसी value निकालनी है जिससे calculation easy हो जाए अब आप बोलोगे भाईया सब समझ में आ गया सब पता चल गया एक चीज पता नहीं चल रही है कि भाईया ये सारे बारी-बारी से देखने पड़ेंगे क्या कि किसके fraction में क्या है नहीं बारी-बारी से कुछ नहीं देखना है आप बस ये देखो कि आपके पास कौन सा ऐसा variable है जिसके आगे coefficient 1 है x के आगे क्या है 2 है यहाँ पे x के आगे क्या है 3 यहाँ पे y के आगे क्या है 5 यहाँ पे y के आगे क्या है कुछ नहीं यानि कि 1 है बस उसी equation के उसी variable की value निकाल लो जिसके आगे coefficient क्या है 1 है क्यों कि 1 को fraction में कहां तो आपको वो equation पुट करनी है वो equation उठानी है जिसमें आपके पास variable के आगे क्या हो 1 हो जिसमें आपके पास किसी variable के आगे क्या हो 1 हो बस ये चीज़ ध्यान रखना बस आगया भाई substitution method बहुत easy है आगया हमें सब समझ में अब ये equation है आपके पास solve करो इसको show that x is equals to 5 y is equals to 2 is the solution of this linear equation इसमें तो पहले वो कह रहे है कि आपको ये show करना है कि ये इस linear equation के solution है या नहीं है show करना है कि है तो कैसे करोगे यार पहली equation है आपके पास 2x plus 3y is equals to 16 तो solution के लिए क्या करना पड़ता है आपको LHS, RHS बराबर proof करना है तो 2x plus 3y ये आपके पास LHS में है उसने बोला है x की जगा पे 5 और y की जगा पे कितना 2 substitute करके देखो तो 5, 2, 10, 3, 2, 6 10 और 6 कितना हो जाएगा 2y is equals to 1 यहाँ पे अगर मैं LHS उठाता हूँ तो आपके पास क्या है x minus 2y है x की जगा पे 5 और y की जगा पे कितना है 2 तो 5 minus 4 नहों जाएगा 1 तो LHS, RHS यहाँ पे भी बराबर है इसका मतलब क्या है इन दोनो equations के जो solution है वो क्या है 5 और 2 5 और 2 इसको कई बार ऐसे भी लिख लेता है वो 5,2 5,2 का मतलब क्या मैंने बताया था आगे x लिखते है पीछे y लिखते है ठीक है जी? चलो अब उसमें तो solution दे रखाता अब इसमें solution निकालना है पहली equation क्या है 2x plus y is equals to 7 2x plus y is equals to 7 दूसरी equation क्या है 4x minus 3y plus 1 equals to 0 यह दो equation है तो मैंने आपको सिखाया है कौन सी equation उठानी है कौन सी equation उठानी है जिसके variable के आगे क्या हो कुछ नहीं कुछ नहीं यानि की 1 तो यहां से बस y की value निकाल लो 7 minus 2x 2x उदर जाएगा तो minus हो जाएगा आपने पहली equation से y की value निकाली अब उस value को आप substitute कर दो कहां उस value को आप substitute कर दो दूसरी equation में उस value को substitute कर दो आप दूसरी equation में यानि की 4x minus 3y 3y यानि की 7 minus 2x plus 1 equals to 0 4x minus 7 3 is a 21 3 into 2 6x plus 1 equals to 0 तो 4x plus 6x कितना हो जाएगा 10x हो जाएगा minus 21 plus 1 कितना हो जाएगा minus 20 हो जाएगा equals to 0 तो 10x is equals to 20 उदर जाएगा positive हो जाएगा तो x का value कितना हो जाएगा 20 upon 10 20 upon 10 यानि की 2 x का value आगया 2 ठीक है simple calculation x अगर आपके पास 2 आगया तो यहां से आप y निकाल लो 7 minus 7 minus 4 x2 आगया और y कितना आगया 3 आगया तो यही इसके solution से अब आपको समझ में आ रहा होगा कि इस method को substitution method क्यों बोला जाता है इस method को substitution method इसलिए बोला जाता है क्योंकि आप एक equation से एक variable की value निकाल के दूसरे में substitute कर रहे हो तो इसलिए इसे substitution method बोला जाता है ठीक है भाई चालो इसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे पहले यह वाला सवाल कर लेते solve x and y for this equation by using substitution method अब आप लोगों के पास यह equation है इन दोनों equations को आपको solve करना है substitution method से पहले इन दोनों equations को थोड़ा सा fraction में है तो थोड़ा ठीक ठाक सा लिख देते इसको तो पहली equation है आपके पास 3x upon 2 minus 5y upon 3 is equals to minus 2 LC हम लोगे 3 into 2 कितना हो जाएगा 6 3 3s are 9x हो जाएगा 5 2s are 10y हो जाएगा minus 10y is equals to minus 2 हो जाएगा 6 को अगर मैं उधर shift कर दू तो 9x minus 10y is equals to 6 into minus 2 कितना हो जाएगा minus 12 हो जाएगा तो पहली equation आप लोगों की पास है 9x minus 10y is equals to minus 12 अब दूसरी equation की बात करते हैं दूसरी equation क्या है आपके पास दूसरी equation है आपके पास x upon 3 plus y upon 2 is equals to 13 upon 6 तो दोनों का LCM लोगे 3 दूनी 6 2 into x 2x plus 3 into y 3y is equals to 13 upon 6 6 को अगर मैं इधर shift कर दू तो 2x plus 3y is equals to 13 ये वाला 6 इधर जाएगा तो multiply हो जाएगा 1 6 नीचे पहले से है 6 से 6 कट गया तो दूसरी equation को जब आपने simplify किया थोड़ा सा तो आपके पास दूसरी equation बन गई है क्या 2x plus 3y is equals to 13 ये दो equations बन गई है अब इन दोनों equations को solve करना है अब यहाँ पे एक और चीज समझाओंगा आपको लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक और बात बता देता हो यार जो भी सवाल आप लोगों के पास आ रहे है पहले आप वीडियो को pause करो खुद solve करने के कोशिश करो उसके बाद आके बढ़ो ठीके अगर समझ में आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है खुद से कर लेते हो तो बहुत अच्छी बात है या फिर 1.25x पर देख सकते हो speed बढ़ा के ठीके जी अब आजाओ इन दोनों equations को solve करते हैं तो दोनों equations को अगर मैं लिखू तो 9x-10y is equal to minus 12 9x-10y is equal to minus 12 पहली equation है दूसरी equation क्या कहती है 2x plus 3y is equal to 13 2x plus 3y is equal to 13 अब आप लोगों के मन में एक सवाल होगा भाईया इसमें तो किसी के भी आगे भाईया इसमें तो किसी के भी आगे भाईया इसमें तो किसी भी variable के आगे 1 नहीं है सब के आगे कुछ ना कुछ है तो आप कोशिश ये करो कि जो छोटे से छोटा value variable आप pick कर सकते हो वो उठा लो या फिर मतलब कोई भी आप random चूज कर सकते हो लेकिन अगर आप बड़े बड़े numbers उठाओगे न 9 और 10 तो वो calculation को थोड़ा सा मुश्किल बनाएंगे तो आप कोशिश ये करो आपने ये equation उठाई 2x प्लस 3y is equals to 13 यहां से आप x की value निकालने की कोशिश करो जो की हो जाएगा 13 minus 3y x का value आजाएगा कितना 13 minus 3y upon 2 तो ये आपके पास क्या आगया है x का value आगया है x का value आने के बाद इस equation में substitute कर दो कैसे चिपका होगे 9 into 13 minus 3y 9 into 13 minus 3y divided by 2 minus 10y is equals to minus 12 तो 9 into 3 मतलब 13 into 9 9 into 27 का 7 2 carry 9, 2, 11 minus 9, 3 into 27 y upon 2 minus 10y ठीक है ये हो जाएगा अच्छा LCM लोग है इसका तो नीचे denominator में आ जाएगा 2 ये बचेगा आपके पास 117 माइनस 27y minus 20y is equals to minus 12 2 को अगर मैं उधर shift कर दूँ तो यार 117 तो किसी के साथ solve नहीं होगा minus 27 इन दोलों को solve गरूँगा तो minus 40y आएगा 2 को अगर मैं इधर shift कर दूँ तो 12 into 2 कितना हो जाएगा minus 24 हो जाएगा अब 117 को अगर उधर shift किया जाएगा तो minus 40y is equals to minus 24 minus 117 हो जाएगा दोलों को solve करेंगे तो minus minus plus हो जाएगा minus minus plus हो जाएगा तो यह हो जाएगा minus 40y is equals to 47y minus 47y is equals to कितना हो जाएगा 7 और 4 11 21 141 हो जाएगा minus 141 हो जाएगा अब क्या ये 3 से divisible है मुझे लग रहा है ये 3 से divisible है 141 upon minus 47 तो 7 3s are 21 का 1 2 carry 4 3 3 से cut क्या तो y का value कितना आगया यार आप लोगों के पास y का value आगया आप लोगों के पास 3 और x का value आप कैसे निकाल लोगे 13 minus 3 into y y का value कितना है 3 divided by 2 13 minus 9 divided by 2 तो ये हो जाएगा 4 upon 2 यानि कि x का value कितना आगया आप लोगों के पास 2 तो इस इन दोनो equations के जो solution है common solution है 2,3 x2 है और y कितना है 3 यानि कि ये जो दोनों की दोनों lines है सिर्फ और सिर्फ एक point पे intersect करेंगी और उसके जो solutions बनेंगे वो क्या बनेंगे 2,3 point पे ये दोनों lines आपस में intersect करेंगी ठीक है भाई तो ये आपके पास substitution method होता है आपके पास कितनी ही बड़ी equation क्यों ना आ जाए कोई भी चीज क्यों ना आ जाए आप उसको आसानी से कर सकते हो बहुत सारे बच्चों को substitution method मुश्किल लगता है तो उनके लिए एक और method होता है which is elimination method वो थोड़ा आसान है वो आप next session में सीखेंगे ठीक है लेकिन ये substitution method है अब आगे बढ़ने से पहले यार मैं आप लोगों को कुछ जरूरी चीज़ बताना चाहता हूँ और वो जरूरी चीज़ क्या है आप लोगों ने देख लिया कि मैं आपको किस तरीके से पढ़ाता हूँ है ना आप लोगों ने देख लिया और आप लोग शायद पिछले कई session से देख भी रहोंगे कि मैं किस तरीके से पढ़ा रहा हूँ तो यार आप लोगों के लिए बच्चों की demand पे हमने एक बच्च लाँच किया है विदान्तू के platform पे जो कि आप विदान्तू की website पे या फिर विदान्तू के app पे उस session में आ सकते हो आपको बस खुद को enroll करना होगा और enrollment की जो fees है वो आपके पास 1500 रुपे है वो आपकी जो fees है वो आपकी पूरे साल भर की fees है आपकी पूरी one year की fees है कितनी बेटा 1500 रुपे पूरे साल भर की fees कितनी है 1500 रुपे ये जो बच्च है बेटा 10 June से start हो जाएगा है ना कुछ बच्च अगर 10 June के बाद देख रहे है इस वीडियो को उनके लिए भी आप लोग भी जाइन कर सकते हो है ना तो ये जो बच्च है 10 June को start हो रहा है पूरे साल भर की fees 1500 रुपे है और सिर्फ एक सबजेक्ट की नहीं ये आपकी all subject की fees है सारे के सारे subject की fees आप लोगों के पास 1500 रुपे इसमें English subject भी included है केमिस्ट्री निकिता मैं पढ़ाएंगी मैं match पढ़ाओंगा physics अभिशेक सर गुन्नु मैं खुश्बू मैं biology सुर्भी मैं आपको sst और English की भी हमारे पास एक teacher है वो आपको English पढ़ाएंगी ठीक है यह चीज समझ में आगे है आपको अच्छा आप इन सभी टीचर्स को YouTube पे इनकी वीडियोस देख सकते हैं सारे के सारे YouTube के बहुत बड़े-बड़े महारा थी है मैं तो अब इस batch में क्या-क्या चीज़े आपको मिलेंगी यह क्या YouTube पे classes नहीं होंगी क्या अगर यह batch classes होंगे live sessions होंगे पहली बात दूसरी चीज़ क्या है इस batch में इस batch में आप लोगों के सारे के सारे doubts का ध्यान रखा जाएगा आपके जितने भी doubts है वो सारे के सारे doubts का ध्यान रखा जाएगा class तब तक खतम नहीं होगी जब तक आपके doubts clear नहीं होगे सारे के सारे doubts कैसे भाईया doubts हम दो तरीके से करेंगे एक master teacher जो आपको पढ़ा रहा है वो आपके doubts clear करेगा कैसे भाईया YouTube में भी तो मतलब ऐसे तो YouTube में भी हो सकता है यहाँ पर क्या लग दे रहे हो आप इतना पैस लोगों को देख सकता हूं आप लोग मुझे सकते हूं मैं आपसे बाते कर सकता हो आप मुझसे बाते कर सकते हो तो किसी भी बच्चे को अगर कोई doubt है तो उसको चैट में बस इतना लिख लिए hain unmute me अंकेम में यह मेरको वर्यां भईया पूछना कोई डाउट पूछना आप मिरको बता दो तो मैं आपको on and कर दूंगा हमारे पास एक बटन होगा मैं आपको ol CE scale डेरेटली अपना पूछ सकते हो वो आपका doubt expert है class के अंदर मैं तो पढ़ाऊंगा भी सारे time तो मतब यही नहीं करते रहेंगे लेकिन अगर आपका class में किसी भी point पे अगर आपका doubt आ गया है तो आपका class teacher आपके doubt solve करेगा कोई भी दिक्कत हो आपको in class आपके doubt solve होंगे class तब तक खतम नहीं होगी जब तक आपके doubt clear नहीं हो ठीक है भी या अगली बात अगर मैं आप लोगों को बताओ तो आपको daily assignment मिलेंगे daily कुछ assignments मिलेंगे questions के लिए उसके अलावा बेटा आपकी weekly और monthly basis पे आप लोगों के test होंगे monthly और weekly basis पे आप लोगों के test होते रहेंगे जिससे आपकी एक performance का पता चलेगा आपकी एक report card बनेगी आपको बताया जाएगा कि कौन सा आपका weak area कौन सा आपका strong area है ठीक है भी या अच्छा उसके अलावा यह सारे के सारे features आपको एक ही batch में मिलेंगे और इसके अलावा आपको 50 से जादा e-books का access भी मिलेगा अब यह e-books में आपके पास अलग-अलग परकार की किताबे हैं R.D. Sharma है, R.S. Agarwal है बहुत सारी किताबे हैं उन सभी books का आप लोगों को access भी मिलेगा सिर्फ और सिर्फ इतने ही price 1500 रुपे पूरे साल भर के price में आपको यह सारी की सारी facilities मिलने वाली हैं इस batch में अगर मैं बेटा इसका एक मन्त का price निकालू तो एक मन्त का price आएगा आपका लगवग-लगवग 125 रुपे और एक दिन का price निकालू तो वो आपके पास आएगा लगवग-लगवग 45 रुपे तो 45 रुपे में एक दिन में 45 रुपे में इतने के तो कुरकुरे भी नहीं आते हैं जिसमें आप लोग यह सारे के सारे subjects पढ़ सकते हों पर एक दिन में आपकी एक class होगी यह जादा से जादा दो classes होंगी class की जो timings होंगी बिटा वो 5 बजे से 9 बजे के बीच में कभी भी हो सकती है और 1 hour की class होगी 1 hour की class होगी वो कभी-कबार extend होके 1 गंटा 5 मिनट, 1 गंटा 10 मिनट आगे पीछे उपर नीचे वो हो सकती है schedule बन जाएगा तो आपको proper time table में दखा देखुआ कब-कब आपकी classes होंगी clear है इतना अच्छा अब भी है इस batch में enroll कैसे करना है enroll करने के लिए आपको क्या करना है आप हमारे इस channel पर यह जो video आप लोग देख रहे हो यह जो वीडियो आप लोगा भी देख रहे हो तो इस video के description में आपको आना है बस जैसे just a second हाँ जैसे मैं अगर मैं अगर जैसे मालनो लेट से अगर आप यही वीडियो देख रहे हो कोई से भी मेरी वीडियो देख रहे हो आपको एक page दिखेगा यहाँ पे आप लोग buy full course कर देना जैसे ही buy full course करोगे SSI काएगा continue with google करना अपने details विल करनी है बस details विल करने के बाद आप लोगों के पास आप इस बैच में enroll कर जाओगी इस बैच का price वैसे 6250 रुपे लेकिन आपको एक special discount मिल रहा है जो की है आप लोगों के पास फिर इस बैच का price हो जाएगा पंदरा सो रुपे एक और चीज मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ बेटा इस बैच का price अभी तो इतना है कुछ time बाद इसका price बढ़ जाएगा price बढ़ने के बाद ये price 5000-6000 का हो जाएगा क्योंकि विदान तुने आज तक कभी भी इतना कम price में कोई batch launch नहीं किया और बच्चों के high demand पे कि यार हमें quality education चाहिए लेकिन हम afford नहीं कर पाते बहुत सारे बच्चे इसको भी afford नहीं कर पाते मतलब ऐसा बोलते हैं कि हम यह भी afford नहीं कर पाते बट मैं आप लोगों को सिर्फ एक ही चीज बताना चाहता हूँ जो पैसा आप लोग आज invest करोगे अपनी पढ़ाई पे मैं यह नहीं बोलूँगा यहां से पढ़ो कहीं से भी पढ़ो कहीं से भी आप पढ़ सकते हो बट अगर आपको teacher अच्छा लग रहा है अगर आपको उसका समझ में आ रहा है तो आप पढ़ाई पे जरूर invest करना क्योंकि यही एक ऐसी चीज है शिक्षा ही एक ऐसी चीज है जो आप लोगों को दस गुना रिटन देगी इसके अलावा और इससे बड़िया investment दुनिया में कोई भी bank कोई भी जगा कोई भी कोई भी share market नहीं देगा है शिक्षा ही एक ऐसी चीज है जहां पर invest करके आपको बहुत बड़िया रिटन्स मिलते हैं आगर आज आप 1500 रुपे पूरे सालवर का लगाओगे तो आपको विदिन 3-4 उसका एक बहुत बड़ा advantage मिलेगा है ना आपका score अच्छा हैगा आपका score अच्छा हैगा आपको अच्छी स्ट्रीम मिलेगी अच्छी जॉब लगेगी है ना तो यह सारी चीजे तो make sure आप देख लेना जो भी चीज आपको करने डिस्क्रिप्शन में लिंक है जॉइन आकार बैच के नाम से उससे आप जॉइन कर सकते हो ठीक है भी या चलो अब पढ़ाने का तरीका आप लोगों ने देख लिया अगर समझ में आ रहे तो आप आ सकते हो नहीं आ रहे तो फ आप जालू तो वह हो जाएगा आपके पास कितना बेटा एट माइनस त्री अब जो भी आपके पास जो भी आपके पास यह वैल्यू आई यह इसको आप दूसरी एक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करना है उसी में मत करते ना गढ़बढ हो जाएगा तो यह हो जाएगा आपके पास 5M-2N is equal to 17 यह एक्वेशन है एन की जगा पे यह सब्स्टिट्यूट कर दो एन की जगा पे 8-3M सब्स्टिट्यूट कर दो is equal to 17 तो यह हो जाएगा 5M 8 to the 16 plus 3 to the 6M is equal to 17 तो 5M plus 6M कितना हो जाएगा 11M minus 16 इधर जाएगा तो यह हो जाएगा 17 plus 16 और 17 plus 16 कितना हो जाएगा 23, 33, 11 से काट होगे तो M का value कितना आजाएगा 3 तो M आपके पास आगया है कितना 3 आगया है वैसे ही यहाँ पे अगर मैं M की जगा पे सब्स्टिट्यूट कर दो 8-3 into 3 तो आप लोगों के पास आजाएगा 8-9 तो M का value कितना आगया है minus 1 आगया है तो बस सिंपल है substitution method बहुत सिंपल है ठीके जी चलो तो यह आकार बैच के बारे में तो खेर बात होई रखिए इसको भी आप आसानी से solve कर लोगो I don't think so मुझे इसमें कुछ बताने की जरूरत है आपको अचा बस इसमें थोड़ा बहुत यह चीज ध्यान रखना कि पहली equation आपको दी गई है minus 2x minus 5 plus 3x plus y यह है तो इसको थोड़ा सा solve कर लो पहले solve कर लो जो चीज solve हो सकती है तो x minus 5 plus y equals to zero यह है पहली equation को आपने थोड़ा सा reduce करके यह कर दिया है दूसरी equation का है 3x plus y is equal to 11 अब यहाँ पे भी x का variable भी वन है y का variable भी वन है यहाँ पे भी y का variable वन है कौन सी equation उठाऊ जो आपका मन करता है वो equation उठा लो आप है ना उसके variable की value निकाल लो कोई दिक्कत नहीं है ठीक आपके पासे बिटा 2x upon a plus y upon b is equal to 2 इसको solve करोगे तो यह हो जाएगा denominator में a b इसको इधर multiply कराओगे तो 2xb plus इसको इधर multiply कराओगे तो y into a is equal to 2 यह पूरा का पूरा 2a b यह पूरा का पूरा a b उधर shift कर दो तो 2xb plus y into a is equal to 2a into b ध्यान से दिख रहा है ना आपको ध्यान से दिख रहा है ना आपको आपको बस यह देखना है इसको इधर 2xb इसको इधर y a denominator जैसे यार simple सी कानी अगर मेरे पास होता मानलो 2 upon 3 plus 4 upon 5 यह होत तो कैसे करता नीचे वालों को आपस में multiply करता इसको इधर 2 into 5 और इसको इधर plus 4 into 3 वही चीज यहाँ पे हुई है a और b को आपस में multiply किया फिर इस b को 2x से multiply किया और इस a को y से multiply किया तो यह और फिर इस a b को इधर भेज दिया यह equation बन गई अच्छा ऐसे ही दूसरे वाली equation भी बनाओ x upon a minus y upon b is equals to 4 तो denominator में आ गया आप लोगों के पास a b b से x को multiply कराओगे x b हो जाएगा a से y को multiply कराओगे तो y a हो जाएगा is equals to 4 a b को पूरे के पूरे उधर shift करोगे तो x b minus y a is equals to 4 a b चार a b यह दो equation बन गई यह fraction अच्छा नहीं लग रहा था तो मैंने ऐसे बना दिये इनको आप इन दोनों equations को आपको solve करना है कैसे solve करो एहला equation आप लोगों के पास है 2 x b plus y a लिख लेते इसको यहाँ पे भूल जाओं गवर्म है 2 x b plus y a is equals to 2 a b is equals to 2 a b और दूसरा equation क्या है बेटा x b minus y a is equals to 4 a b अब आप किसी भी equation से कोई भी values निकाल के substitute कर सकते हूँ तो यार मुझे यहां से मैं एक काम करता हूँ y की value निकाल लेता हूँ इस पूरे को इधर shift करूँगा तो यह हो जाएगा 2 a b minus 2 x b यहां से अगर मैं a की value निकाल हूँ sorry y की value निकाल ली न, variable तो y है अच्छा बहुत सारे बच्चों को यहां पे a और b भी variable नजर आ रहे होंगे a और b variable नहीं है बिटा, a और b constants का काम कर रहे हैं यहां पे यहां पे variable आपके बस a x और y है यहां पे variable क्या है आपका बस x और y है तो y का value क्या हो जाएगा 2 a b minus 2 x b divided by a यह आपके पास y का value आ गया किसी भी equation से आपने उपर वाली से निकाल लिया अब इस value को यहां पे चिपकाओ इसमें substitute करो कैसे करोगे आपके पास क्या है x into b x b minus y into a y into a sorry minus y y की जगा पे यह पूरा का पूरा substitute कर दो क्या है आपके पास 2 a b minus 2 b x upon a यह y का value है यह मैंने क्या कर दिया y की जगा पे substitute कर दिया और a यह था आपके पास यह a पहले से था is equals to 4 a b a से a cancel कर दिया जैसे ही यह bracket open होगा minus 2 a b हो जाएगा यह minus minus plus हो जाएगा 2 b x हो जाएगा और is equals to 4 a b अब यह minus 2 a b को इधर भेजो दोनों आपस में add करोगे तो कितना हो जाएगा 3 b x 2 b x में 1 b x add कर दो x b लिखो चाहे b x लिखो एक ही बात है और यह minus 2 a b इधर चला जाएगा तो 4 a b plus 2 a b यह हो जाएगा आपके पास 3 b x is equals to 6 a b क्योंकि 4 a b में 2 a b add कर दिये तो कितने होगे चार और दो 6 6 होगे अब देखो b से b cancel हो गया इससे cut होगे 3 x का value कितना आ गया 2 a आ गया अगर x का value 2 a है अगर x का value 2 a है x का value अगर 2 a है तो यहाँ पे x का value substitute कर दो यहाँ पे यहाँ पे substitute कर दो तभी तो y का value निकलेगा तो y is equals to क्या है 2 a b minus 2 x की जगा पे मैंने क्या लिख दिया 2 a और यह b पहले से था और divided by a है तो y का value आ जाएगा यह आपके पास 2 a b minus 2 2 is a 4 a b upon a तो 2 a b में से 4 a b चले गए तो कितना बचेगा minus 2 a b बचेगा क्योंकि sign बड़े का आएगा बड़ा क्या है 4 है divided by a तो कितना आगया यह आपके पास minus 2 b आगया तो y का value कितना आगया है minus 2 b x का value कितना है 2 a है ऐसे question आपके पास आते हैं और वह लिखता है कि इसको substitution method से करना है अब यह सवाल है बहुत बढ़िया सवाल है NCRT का सवाल भी यह कैसे करोगे देखो इसको मैं थोड़ा सा simplify करके बता देतों आपके पास decimal के बाद एक डिजिट है decimal के बाद एक डिजिट है decimal के बाद एक डिजिट है अगर मैं इस पूरे के पूरे expression को LHS और RHS में 10 से multiply कर दूँ तो मेरे को कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि अगर आप same number से multiply देखो एक और चीज है एक और चीज को समझो आप एक और चीज को समझो अगर माल लो आपके पास 2x plus 3y is equals to 4 है माल लो यह equation है आपके पास माल लो आपने अगर यहाँ पे 5 से multiply किया है तो आपको RHS में भी 5 से multiply करना पड़ेगा अगर equal to का sign बनाए रखना चाहते हो तो आप कुछ भी कर सकते हो लेकिन दोनों तरफ करना पड़ेगा तो अगर 10 से multiply कराऊंगा तो 0.4 into x कितना हो जाएगा 4x हो जाएगा ठीक है 0.3 into 10 करूंगा तो कितना हो जाएगा plus 3y हो जाएगा 0.1.7 into 10 करूंगा तो कितना हो जाएगा 17 हो जाएगा इसको अगर मैं 10 से multiply करूं तो यह हो जाएगा 7x हो जाएगा इसको 10 से multiply करूँ माइनस 2y हो जाएगा और जरूरी नहीं है उपर 10 से नीचे 10 से नीचे आप किसी और नंबर से भी multiply कर सकते हो बट सबके decimal वही है तो बस अब यह equation बन गई है इसको आप solve करना solve कर सकते हो है ना solve कर सकते हो आप इसको ठीक है भाई यह भी NCRT का सवाल है यह मैं करके दिखाता हूँ आपके पास under root में है कोई भी equation उठालो कोई भी equation उठालो आपने उठाया root 2x प्लस root 3y equals to 0 यह है कोई भी उठा दो क्यूंकि सब के आगे कुछ ना कुछ variable है यहां से अग x का value कितना हो जाएगा minus under root 3y upon under root 2 यह आपके पास क्या है x का value आगया यह क्या आगया आपके पास x का value आगया अब इस x की value को इस equation में substitute कर दो किस equation में आपके पास है under root 3 x x की जगा पे मैं क्या लिख देता हूं minus under root 3 upon under root 2y minus under root 8y बराबर किसके 0 के root 3 into root 3 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा minus का sign बाहर है तो बाहर ही रहेगा divided by root 2 as it is minus under root 8y equals to 0 समझ रहे हो बिटा root 3 को root 3 से multiply क्या under root 9 आता है under root 9 का answer कितना हो जाता है 3 यह है और यह वाला minus का sign as it is LCM अगर मैं कलू तो under root 2 as it is रहेगा यह minus 3y as it is रहेगा under root 2 को under root 8 से multiply करना पड़ेगा तो under root 2 into under root 8 कितना हो जाएगा under root 16 हो जाएगा 8 दूनी 16 होता है equals to 0 हो गया minus 3y as it is under root 16 का करोगे तो कितना हो जाएगा 4y हो जाएगा और यह अगर मैं इधर shift कर दू तो 0 into root 2 हो जाएगा minus 3y minus 4y कितना हो जाएगा-7y equals to 0 हो जाएगा और y का value कितना हो जाएगा 0 upon minus 7 यानी की 0 आ जाएगा 0 upon minus 7 यानी की 0 आ जाएगा तो 3 into 0 कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा root upon root 2 तो x is equals to कितना हो जाएगा तो x का value 0 y का value 0 यह आपके पास इस equation के solutions है ठीक है भाई यह तो आप कर लोगे आप substitution method से आपके पास कोई भी सवाल आ गया बहुत simple सा है अब आप आसानी से कर सकते हो उसी तरीके से NCRT का सवाल है अब आप कर लोगे substitution मैंने enough number of questions आप लोगों को बता दिया है तो अब आप लोग substitution method से कुछ भी आ जाए वह आप आसानी से कर सकते हो यह वाला एक और सवाल कर लेते हैं थोड़ा सा अलग है कि यह आपके पास दो equations है इन दोनों equations को solve करो फिर आपको M की value निकालनी है और यह equation दे रखा है तो सबसे पहले उसने बोला कि 2x plus 3y is equals to 11 और दूसरी equation क्या है 2x minus 4y is equals to minus 24 है इनको solve करो अच्छा देखो एक चोटा सा हलका सा आपको एक और बढ़िया सा तरीका दिखाता है यहाँ पर आपके पास क्या है 2x यहाँ पर आपके पास क्या है 2x तो मैंने क्या किया 2x का value निकाल लिए 2x is equals to 11 internationally माइनस 3y निकाल सकता हूं मैं x का value नहीं निकाल रहो अभी अभी मैंने सीधा 2x का value निकाल लिया और इस 2x की value को आप x का value निकाल के कर सकते हो है ना यहां substitute करके देखते हैं तो 2x की जगा पे मैंने 11-3y direct substitute कर दिया ऐसे भी आप लोग अपना answer निकाल सकते हो जरूरी नहीं ह इसी की ही value निकालनी है अगर आपको कहीं पर ऐसा दिख रहा है जरूरी थोड़ी इस 2 को नीचे भीजना है ऐसे भी निकाल लो 11 को उधर भेज़ दो minus 3y minus 4y minus 7y हो जाएगा minus 24 minus 11 11 उधर जाएगा minus 7y 25 minus 35 हो जाएगा minus से minus कट गया 75 जा 35 तो y का value कितना आगया 5 आगया y का value आपके पास कितना आगया 5 आगया अब y अगर आपके पास 5 है तो बस यहाँ पर substitute कर दो 2x is equal to 11 minus 3 into 5 11-15 2x का value कितना आ गया तो x का value कितना आ जाएगा – 2 आ जाएगा x आपके पास – 2 है y आपके पास 5 है x आपके पास – 2 है y आपके पास 5 है y is equals to mx plus 3 ये है to m की value निकालना है y कितना है 5 है M हमें निकालना है X कितना है, minus 2 है, plus 3 तो 3 को अगर मैं इधर shift कर दू तो 5 minus 3 is equals to minus 2 M हो जाएगा तो यह हो जाएगा कितना 2 is equals to minus 2 M हो जाएगा तो 2 upon minus 2 is equals to M का value हो जाएगा तो M का value कितना आगया आपके पास minus 1 ठीक है भाई तो yes guys, this is all about for this session बाकि इस, इस, इसका homework यह आपका homework question है और इस question का answer आप लोगों को comment section में मुझे बताना है कि क्या इसका answer है और मैं आपका comment check करूँगा और फिर आप लोगों को shabash ही दूँगा वावा, ठीक है, आपका reply करूँगा बाकि, yes guys, this is all about for this session बाकि है मेरा Instagram ID, किसी को personally connect करना हो तो आप लोग कर सकते हो और अगर आप लोगों को मज़ा है इस session में तो make sure, do like, share and subscribe this channel for this type of amazing videos and one more thing guys क्या नाम है इसका make sure channel को subscribe ज़रूर करना और जैसे मैंने आकार बैच के बारे में आपको बताया था इससे भी धमाकेदार तरीके से वहाँ पर पढ़ाई होने वाली है तो make sure कि आप लोग वो बैच भी ज़रूर जोइन करना ठीके जी, टाटा, बाई-बाई, see you